STOCK TRADING 360 में गाइस मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक नए स्टॉक AJANTA SOYA LIMITED के साथ। तो AJANTA SOYA is primarily engaged in the business of manufacturing of vanaspati and various kind of cooking oil with shortening products for bakery like biscuits, puffs, pastries and other applications. So ये बेसिकली जो है ये फूड फूड प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है AJANTA SOYA, जो कि वनस्पति और बाकी जो खाने के जो तेल होते हैं रिफाइंड वगैरह उसमें डील करती है, मैन्युफैक्चरिंग उस उनकी करती है AJANTA SOYA LIMITED। एक छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है जिसका जो मार्केट कैप है तीन सौ बयानवे करोड़ का है और अभी जो बुक वैल्यू है स्टॉक की वो पंद्रह दशमलव तीस पैसे की है, पंद्रह रुपये के आसपास की बुक वैल्यू है। अड़तालीस रुपये का, अड़तालीस रुपये पे अभी ट्रेड कर रहा है स्टॉक। बावन वीक हाई की बात करें तो सत्तर रुपये के आसपास है और अगर हम आर ओ ई और आर ओ सी की बात करें तो काफ़ी अच्छा आर ओ ई और आर ओ सी है जो फोर्टी प्लस में है। और गाइस इंडस्ट्री पी की बात करें तो आ, आप देखेंगे कंपेयर करेंगे तो इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में ही आ, अभी स्टॉक मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पर ये स्टॉक अवेलेबल है। और सबसे जो मेजर और इम्पोर्टेंट चीज़ है गाइस कि इस पर एक भी पैसे का डेट नहीं है इस स्टॉक पर, इस कंपनी पर। और अगर हम ग्यारह महीने छः महीने की बात करें तो छः महीने में स्टॉक ने ग्यारह परसेंट के रिटर्न दिए हैं और बात करें अगर तीन महीने में तो निगेटिव में माइनस टेन परसेंट के, दस परसेंट के रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं। तो काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन और अच्छे आर एस आई लेवल पर ये स्टॉक मिल रहा है, जो कि तीन महीने से इसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास मूवमेंट नहीं है। अपना बावन वीक हाई लगाने के बाद जो सत्तर रुपये के सिक्सटी नाइन के आसपास है, तो उनहत्तर रुपये का हाई लगाने के बाद में स्टॉक जो है अभी अड़तालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, तो काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पे मिल रहा है। चार्ट इसका हम देखेंगे कि आप देखेंगे गाइस इसका चार्ट तो एक फिफ्टी डी एम ए को इसने सपोर्ट किया यहाँ पर, आप देखेंगे upside and then support, upside and support. यहाँ थोड़ा सा ये डाउन साइड में गया है स्टॉक, बाद में फिर फिफ्टी डी एम ए पर सपोर्ट एंड यहाँ पर down side fifty D M A support, और अभी जो है स्टॉक वो अपने फिफ्टी डी एम ए से नीचे है, तो चांसेस हैं कि यहाँ से एक अच्छा जंप लेगा स्टॉक और बावन वीक हाई को क्रॉस करेगा, जो कि रिजल्ट्स भी काफ़ी शानदार आए हैं इस स्टॉक के। तो हम बात करेंगे इस स्टॉक के रिजल्ट्स की, इस कंपनी के रिजल्ट्स की, जो किस तरह के रिजल्ट्स कंपनी ने पेश किए हैं। तो जून और मार्च के कंपैरिजन में आप देखेंगे कि यहाँ पर तीन सौ इकसठ करोड़ का कंपनी ने रेवेन्यू दर्ज किया है, जो कि मार्च क्वार्टर से काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी अच्छा है। और जून क्वार्टर में जो तीन सौ सैंतीस करोड़ का सेल्स रेवेन्यू जो जनरेट किया था कंपनी ने, उसके कंपैरिजन में जो जून का जो आ, जून में जो इस जून क्वार्टर में जो है थ्री सिक्सटी वन का कंपनी ने रेवेन्यू एंड सेल्स जनरेट किया है, तो उस कंपैरिजन में भी काफ़ी अच्छा है। बात करते हैं हम अगर इसके नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं तो जो नेट प्रॉफिट इसका 9 करोड़ के आसपास का था, इस स्टॉक का, इस कंपनी का 9 करोड़ के आसपास का था, वो मार्च क्वार्टर में भी ऑलमोस्ट सेम ही था और अभी जून के क्वार्टर में 11 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है कंपनी को, नेट प्रॉफिट। तो यहाँ पर एक, क्योंकि छोटे कैप, छोटे मार्केट कैप की कंपनी है, उस लिहाज से काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर है ये। और आप देखेंगे कि इसमें लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कुछ ऐसा स्टॉक नहीं है कि जो अपर सर्किट में आपको मिलेगा और काफ़ी रिस्की भी होते हैं वैसे स्टॉक, तो ऐसा नहीं है। एक, एक स्टेबल और एक स्ट्रॉन्ग शेयर है जो आपको कभी भी निफ्टी कितना भी क्रैश हो जाए बट ये स्टॉक आप, स्टॉक में आपको ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। और फंडामेंटल की बात करें और टेक्निकल की बात करें, फंडामेंटल की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और टेक्निकल की बात करें तो काफ़ी अच्छे लेवल पर अभी आपको मिल रहा है। रिजर्व्स की बात करें कंपनी के तो अभी 107 करोड़ के रिजर्व्स हैं कंपनी पर और आप देखेंगे कि कंपनी पर आ, एक भी पैसे का डेट नहीं है, ब्रोइंग इसकी ज़ीरो है। तो यहाँ पर एक बहुत पॉजिटिव साइन है ये। और अगर हम बात करें इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो गाइस आप यहाँ पर देखेंगे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो इनका कांस्टेंट प्रमोटर्स की होल्डिंग बनी हुई है। तो जो ये दर्शाता है कि कंपनी के लिए, कंपनी की परफॉर्मेंस और ग्रोथ के लिए प्रमोटर्स काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं। और बात करें अगर हम पब्लिक होल्डिंग की तो वो 53.15% की है। तो 46% की होल्डिंग है प्रमोटर्स की और 54% के आसपास की है पब्लिक की होल्डिंग। तो एक छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है और प्रमोटर्स की अच्छी खासी हिस्सेदारी है, तो उस लिहाज से गाइज ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है। आप इसमें बाय कर सकते हैं क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं, तो अपने बावन वीक हाई को क्रॉस करते हुए दिखेगा ये स्टॉक। लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा स्टॉक है, बहुत स्टेबल कंपनी है और एवरग्रीन फील्ड है फूड इंडस्ट्री की, तो कभी भी आपको ऐसा नहीं दिखेगा कि, ऐसा नहीं दिखेगा कि लॉस में जा रही है कंपनी, ऐसा कुछ नहीं है। एवरग्रीन फील्ड है और फूड प्रोडक्ट्स की कंपनी जो है हमेशा एवरग्रीन ही होती है। तो एक बहुत अच्छा बाय बनता है इस स्टॉक के लिए। अभी सत्तर रुपये का बावन भी खाई लगाया, बट जल्दी ही आपको दो से तीन महीने के अंदर ये स्टॉक अपना सेवन, सेवेंटी रुपीज़ का जो टारगेट है इसको जल्दी अचीव करते हुए दिखेगा आपको इस स्टॉक। सो गाइस इस स्टॉक में मेरे एंड से बाय कॉल है, बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी डिस्कस कर सकते हैं। So thank you so much guys. अगर ये आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो please like, like the video and subscribe this channel. Thank you so much guys and all the best.